नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel किसानों की पाठशाला में। किसान भाइयों, अगर आपने अपनी मक्का की फसल में अगर पहली सिंचाई कर दी है और पहली खाद भी लगा दी है, परंतु उसके बाद भी आपकी फसल में पीलापन है, पौधे छोटे बड़े हैं या फसल की जो ग्रोथ है वो काफ़ी कम देखने को मिल रही है, तो यह वीडियो आपको बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप अपनी मक्का की फसल में दूसरी खाद के रूप में कौन से खाद लगा सकते हैं, जो हमने फसल में समस्या बताई हैं उन्हें आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें जिससे कि आप अपनी फसल को अच्छे से ग्रो कर सकें। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमारी फसल में ये समस्याएं आती क्यों हैं। तो किसान भाइयों, हमारी फसल में जो समस्याएं आती हैं उनके आने के मुख्य कारण हैं। पहला कारण है किसान भाइयों, फसल में असंतुलित मात्रा में खादों का देना। दूसरा है किसान भाइयों, आपकी फसल में इल्ली या सूंडी का प्रकोप। वहीं तीसरा है पानी की मात्रा आवश्यकता से अधिक या कम। इन कारणों की वजह से ही आपको अपनी मक्का की फसल में ये समस्याएं देखने को मिलती हैं। किसान भाइयों, अब हम बात करें कि आपको अपनी फसल में दूसरी खाद के रूप में क्या लेना है जिससे कि ये सभी समस्याएं आपकी मक्का की फसल में देखने को नहीं मिलें। तो किसान भाइयों, दूसरी खाद के रूप में आपको लेना है 45 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया, एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ह्यूमिक एसिड और तीसरा आपको इसके साथ लेना है किसान भाइयों कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड। इसकी मात्रा की बात करें तो इसकी पाँच किलोग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है, जिससे कि जो भी ज़मीनी कीट हैं वो भी अच्छी तरह से कंट्रोल हो जाएं। इन सभी खाद और दवाओं को लाकर आप अच्छी तरह से मिलाकर अपनी फसल में दूसरी सिंचाई के समय ही लगा दें। फिर आप देखेंगे कि तीन से चार दिन में ही आपको अपनी फसल में पूरी तरह से बहुत ही हरी भरी देखने को मिलेगी और इसके साथ ही आपकी जो फसल है वो बहुत ही अच्छे से ग्रो करके चलेगी। किसान भाइयों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें।